हेलो दोस्तों, jsscpariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग इस video में English Grammar के अगले टॉपिक के बारे में पढ़ने वाले हैं। इस टॉपिक का नाम है दोस्तों synonyms and antonyms। ठीक है, इस video में हम लोग लगभग डेढ़ सौ से भी ज़्यादा वर्डों का synonyms और antonyms देखने वाले हैं। ये जो video होगा वो jssc के किसी भी प्रतियोगिता, प्रतियोगिता परीक्षा के लिए पेपर फर्स्ट जो कि क्वालिफाइंग इन नेचर का होता है उसके लिए बेहद इम्पोर्टेंट है, और साथ ही साथ jssc CGL के English Grammar वाले पोर्शन के लिए बेहद इम्पोर्टेंट है। ठीक है, चलिए हम लोग अब synonyms और antonyms को शुरू करते हैं। तो इस कड़ी में जो पहला वर्ड है दोस्तों वो है अबेसमेंट। ठीक है, अबेसमेंट की बात किया जाए इसका मतलब होता है अपमान करना। ठीक है, तो अबेसमेंट का जो synonyms होगा वो हो जाएगा स्कैंडल, शेम, डिग्रेडेशन, डिसऑनर, डिसरिप्यूट और डिबेसमेंट। और वहीं antonyms की बात करेंगे कि अबेसमेंट यानी कि अपमान का जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा स्टीम, रिनोअन, क्रेडिट, रिप्यूट। और उसके आगे है ऑनर, रिस्पेक्ट, राइटियसनेस या रिगार्ड। ठीक है, तो ये, ये सभी जो थे वो अबेसमेंट के synonyms और antonyms थे। आगे है अगला वर्ड है हम लोगों का वो है अबेस। ठीक है, तो अबेस का मतलब होता है शर्मिंदा करना किसी को, ठीक है, या निराश करना, यानी कि शर्मिंदा या निराश। देखिए इसका जो synonyms होगा वो हो जाएगा कंफ्यूज, डिसकंसर्ट या डिविल्डर या डिस्करेज या हम्बल या इम्बेरेस या मॉक या वे, ठीक है, या डिसहर्टेन या मोटिफाई। वहीं अबेस का हम लोग antonyms की बात करेंगे तो हो जाएगा इनकरेज, अपहोल्ड, हर्टेन, चीर, प्रेज, इंस्प्रिट या स्टिमुलेट या कंपलसेंसी। ठीक है, तो ये सभी जो हो जाएंगे वो अबेस यानी कि निराश या शर्मिंदा का synonyms और antonyms हो जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। आगे है अबेट। देखिए अबेट का synonyms जो होगा वो हो जाएगा डिक्रीज, लोअर, डिमिनिश या मॉडरेट या रिस्ट्रेन या मिजिगेट या लेसेन। ठीक है, ये सब अबेट का हो जाएगा synonyms। अबेट का मतलब होता है दोस्तों कि रोकथाम करना। ठीक है, वहीं हम लोग अबेट यानी कि रोकथाम करना का यदि antonyms देखेंगे वो हो जाएगा इंक्रीज या इनलार्ज या एम्पलीफाई या एक्सटेंड या प्रोलोंग या एग्रेवेट या मैग्नीफाई। ठीक है, आगे का वर्ड है दोस्तों अबेटमेंट। ठीक है, देखिए अबेटमेंट का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा डिक्रीज या लिसनिंग या रिडक्शन या मिजिगेशन या मॉडरेशन या सब्सिडेंस। यानी कि अबेटमेंट का जो हिंदी होता है वो होता है कि हम लोग क्या करते हैं, अबेटमेंट करते हैं, यानी कि कटौती करते हैं। तो कटौती का synonyms इस प्रकार थे। उसी प्रकार इसका antonyms की बात करेंगे कि अबेटमेंट का antonyms क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा इंक्रीज या इंक्रीमेंट या इनलार्जमेंट या ऑगमेंटेशन। ठीक है, तो ये सभी क्या हो जाएंगे, अबेटमेंट यानी कि कटौती करना का synonyms और antonyms हो जाएंगे। उसके आगे है दोस्तों वो है अबेरेंट। ठीक है, तो एबेरेंट का जो मतलब होता है वो होता है कम होना। ठीक है, तो इसका synonyms होता है कैप्रीसियस या इरेगुलर या अननेचुरल या एबनॉर्मल या अनयूजुअल। ठीक है, ये सभी क्या हो जाएंगे, एबेरेंट यानी कि कम होना का synonyms हो जाएंगे। ठीक है, यदि हम लोग बात करेंगे कि जो एबेरेंट है, ठीक है, उसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, तो एबेरेंट का दोस्तों antonyms यहाँ पास आगे है एबरेशन। ठीक है, antonyms एबेरेंट का नहीं दिया गया है। आगे है एबरेशन। ठीक है, तो एबरेशन का जो मतलब होता है वो होता है पथभ्रष्ट होना। मतलब यदि हम लोग बोलेंगे कि एबेरेंट का synonyms की बात करेंगे तो इसका हो जाएगा एबेरेंट और जो अबेसमेंट था, ठीक है, तो अबेसमेंट का मतलब था कटौती करना और एबेरेंट का मतलब था कि कम करना, तो वही सेम टू सेम था दोस्तों, इसलिए इसका antonyms नहीं था। चलिए आगे है एबरेशन। तो एबरेशन का जो synonyms होता है वो होता है डेविएशन या इरेगुलरिटी या इंसेंटी या डिवरेजेंस। ठीक है, यानी कि डिवर्जेंस। तो एबरेशन का जो मतलब होता है वो होता है पथभ्रष्ट होना। ठीक है, और इसका जो antonyms होता है वो होता है ट्रूथ या सेंटी। चलिए आगे है अबेट वर्ड। ठीक है, तो अबेट का जो मतलब होता है वो होता है उकसाना। ठीक है, अबेट का मतलब होता है उकसाना। इसका जो synonyms है वो है instigate, encourage, aid, help, assist, stimulate, incite, uphold, cite. ठीक है, उसी प्रकार इसका जो antonyms होगा वो हो जाएगा इम्पेड या डिस्करेज या हिंड्रेंस या रेसिस्ट या डेटर या फ्रस्ट्रेट या वेफल या कन्फाउंड। तो ये सब क्या हो जाएंगे? एबेट यानी कि उकसाना का synonyms और antonyms हो जाएंगे। आगे है अबेटर। तो अबेटर का मतलब होता है कि उकसाने वाला। तो अबेटर का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा हेल्पर या इंस्टिगेटर या एसोसिएट या कोऑपरेटर या असिस्टेंट या अकम्प्लिस या कंपेंसन। और इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा एंटागोनिस्ट या रजिस्टर या अपोनेंट या एडवर्सरी, ठीक है, एडवर्सरी। तो अबेटर का मतलब होता है कि उकसाने वाला, ठीक है, तो उसका हम लोग antonyms और synonyms देख लिए। आगे है अबेयंस, ठीक है, तो अबेयंस का मतलब होता है कि क्षणिक विराम, मतलब थोड़ा समय के लिए हम लोग क्या करते हैं, विराम करते हैं, ठीक है। तो इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा सस्पेंशन या डॉर्मेंसी या रिजर्वेशन या इंडिसीशन या एडजर्न एडजर्नमेंट, ठीक है। इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा ऑपरेशन या एक्सरसाइज या रिन्यूअल या रिवाइवल या एक्शन या इन्फोर्समेंट या एक्शन, ठीक है। तो अबेयंस का मतलब होता है कि क्षणिक विराम। चलिए आगे है एक्रीडिएटेड, ठीक है। एक्रीडिएटेड का मतलब होता है दोस्तों कि प्रमाणित, ठीक है। तो इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा एक्यूमुलेटेड या गेदर या गेन, ठीक है। देखिए इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा नहीं, उसके बाद आगे वर्ड दिया गया है वो है एक्रीड, ठीक है, सेम वर्ड दोनों था। एक्रीड जो है वो इसका मतलब होता है तीक्ष्ण, ठीक है। तो इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा बिटर या हार्श या शार्प, ठीक है। आगे है वर्ड एक्यूट। एक्यूट का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा शार्प, कीन या पोइग्नेंट या स्मार्ट, ठीक है। और एक्यूट का मतलब होता है नुकीला या धारदार, ठीक है। आगे है इसके बाद एडामेंट। एडामेंट का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा अनयील्डिंग या ऑब्स्टिनेट या फर्म। तो जो एक्यू एडामेंट है, एडामेंट का मतलब होता है कि हठी या अटल विश्वास किसी का हो तो अटल मतलब हठी या अटल इसको बोल सकते हैं। आगे है एड एड्रूट एड्रुइट, ठीक है, एड्रोइट। तो एड्रोइट का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा स्किलफुल या एक्सपर्ट या स्किल्ड। इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा स्टूपिड या अनस्किल्ड या डल, ठीक है, डल। तो एड्रोइट का मतलब जो होता है चतुर, और इसका synonyms antonyms हम लोग अभी देख लिए।
आगे है एफ्लिक्शन। एफ्लिक्शन का मतलब होता है मुसीबत, ठीक है। इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा मिसफॉर्चून या एडवर्सिटी या सोरो, ठीक है। चलिए आगे है इसके बाद अग्रेंडिज, ठीक है, या अग्रेंडाइज इसको बोल सकते हैं। तो अग्रेंडाइज का जो मतलब होता है वो होता है वृद्धि करना, ठीक है। इसका synonyms हो जाएगा इनरिच या एलिवेट या मैग्नीफाई। उसी प्रकार इसका antonyms हो जाएगा डिस्ग्रेस या डिग्रेड या डिप्रेस, ठीक है। आगे है अल्लाह, ठीक है, अल्लाह, तो इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा कम करना, ठीक है, जैसे इज या पेसिफाई या काल्मपोज। इसका antonyms हो जाएगा स्टूपिड या अनस्किल्ड या डन, ठीक है। चलिए आगे है इसका एम्बिगियस, ठीक है, एम्बिगियस। तो एम्बिगियस का जो मतलब हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों अस्पष्ट। तो इसका synonyms हो जाएगा अनक्लियर, डाउटफुल या इनडेफिनिट। और इसका जो antonyms हो जाएगा हो जाएगा क्लियर, लसिड या डिफिनिट। आगे है एमिएबल। एमिएबल का मतलब होता है स्नेही, मतलब इसका जो synonyms हो जाए वो हो जाएगा प्लीजिंग, स्वीट या अट्रैक्टिव। चलिए आगे है इसके बाद antonyms उसका पेविस या सलेन या इरिटेबल, ठीक है। आगे है ऑफुल। ऑफुल का मतलब होता है कि खराब। इसका synonyms है होरिबल या मेजेस्टिक या ग्रांड, ठीक है। आगे है ऑकवर्ड, ठीक है। ऑकवर्ड का मतलब होता है नाजुक या कोई चीज़ खराब हो गया है, ऑकवर्ड उसको बोल सकते हैं। तो ऑकवर्ड का synonyms हो जाता है क्लमसी, रफ और अनगेनली। इसका antonyms हो जाता है क्लीवर, स्किलफुल और आर्टफुल, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग देखने वाले हैं वो है बेफल, ठीक है। तो बेफल का मतलब होता है कि हैरान करना, ठीक है, मतलब डिफीट, चीट या फ्रस्ट्रेट या फेल या आउटविट, ठीक है। इसका antonyms हो जाता है हैरान करना का, बेफल का वो हो जाता है कोऑपरेट या बी फ्रेंड, इनकरेज या हेल्प या सपोर्ट। आगे है बैरन, ठीक है। तो बैरन का जो मतलब होता है वो होता है अनुपजाऊ। synonyms का होता है अनप्रोडक्टिव या इनफर्टाइल या ब्लैंक या स्ट्राइल या अन फ्रूटफुल। चलिए इसके बाद आगे है, इसके बाद वो है antonyms इसका, वो है फर्टाइल या फ्रूटफुल या प्रोडक्टिव। ठीक है, चलिए आगे है बेस। इसको बेस बोलेंगे। बेस का जो मतलब हो सकता है वो होता बेकार भी हो सकता है या आधार भी किसी का बोल सकते हैं कि आधार। तो इसका synonyms हो जाएगा मीन या वल्गर या करप्ट या इन्फेरियर या अनवर्थी या डिसऑनरेबल। इसका antonyms हो जाएगा नोबल या इलुस्ट्रियस या सुपीरियर या हाई माइंडेड या मेजेस्टिक। आगे है बेसलेस। ठीक है, बेसलेस का जो मतलब होता है वो होता है निराधार। निराधार का synonyms होता है फॉल्स या ग्राउंडलेस या फैंसीफुल। उसी प्रकार इसका antonyms होता है रियल, एग्जिस्टिंग, एक्चुअल या सब्सटेंटियल। आगे है बैटर। तो इसका होता है बैटर का मतलब होता है पीटना। synonyms हो जाता है बीट, थ्रास, स्मैश, मार या डिस्ट्रॉय या डिमोलाइज। इसका antonyms है शील्ड, प्रोटेक्ट, हेल्प, सरेंडर या रिट्रीट, एड। आगे है बिलीफ। ठीक है, बिलीफ का जो synonyms होगा वो हो जाएगा trust, faith, opinion, credit, view, idea या एश्योरेंस। इसका antonyms हो जाएगा डिस्ट्रस्ट या डिस्क्रेडिट या डाउट या डिसबिलीफ या सस्पिशियस। ठीक है, तो बिलीफ का मतलब होता है भावना, तो हम लोग अभी बिलीफ का देख लिए। इसके बाद है आगे दोस्तों वो है बीनीथ। तो बीनीथ का मतलब होता है कि नीचे की ओर। इसका synonyms हो जाएगा अंडर या बिलो। इसका antonyms हो जाएगा ओवर या एबव। ठीक है, क्योंकि बीनीथ का मतलब होता है नीचे की ओर। आगे है बेनिफिट। बेनिफिट का मतलब होता है आ, कि लाभ उठाना। तो इसका synonyms हो जाएगा प्रॉफिट या एडवांटेज या यूटिलिटी या काइंडनेस। उसी प्रकार इसका antonyms हो जाएगा डिसएडवांटेज या हार्म या ऑब्स्टेकल या हर्ट। आगे है ब्लाइंड। तो ब्लाइंड का जो मतलब होता है वो होता है अंधा, या कोई चीज़ यदि अप्रत्यक्ष है तो हम लोग उसको ब्लाइंड बोल सकते हैं। ठीक है, तो जो ब्लाइंड का synonyms होगा वो हो जाएगा साइटलेस या स्टूपिड या केयरलेस या अनसीइंग या हिडनलेस या रैश। उसी प्रकार इसका antonyms है कनिंग, अवेयर या पेनेट्रेटिव या क्विक या कीन या कैलकुलेटेड। चलिए इसके बाद है आगे बेनिफिशिएंट। synonyms है इसका जेनरस या रिबलर या काइंड या बेनेवोलेंट या चैरिटेबल या बाउंटीफुल, ठीक है। इसका antonyms है कोवेटियस या ग्रेडी या माइजली या अनचैरिटेबल या इलिबरल, ठीक है। इसके बाद है ब्लेमिश। तो ब्लेमिश का मतलब होता है कंकलित करना, ठीक है, कलंकित करना। ब्लेमिश का मतलब क्या होता है? कलंकित करना। इसका जो synonyms होगा दोस्तों हो जाएगा स्टेन, स्पोर्ट या स्कार। इसका antonyms जो होगा हो जाएगा डिकोरेशन या ऑर्नामेंट या प्यूरिटी। आगे है बाउंटीफुल। बाउंटीफुल का synonyms हो जाएगा फर्टाइल या अबेंडेंट या प्लेंटीफुल। इसका antonyms हो जाएगा इनफर्टाइल या स्कार्स या इनफर्टाइल। आगे है ब्रस्क्यू, ठीक है। ब्रस्क्यू का मतलब होता है असिस्ट, ठीक है। और बाउंटीफुल का मतलब ऊपर हम लोग कठोर के बारे में पढ़ लिए। आगे है ब्रेस्क्यू, ठीक है। ब्रेस्क्यू का मतलब होता है असिस्ट या मतलब कोई चीज़ यदि रूखा उखा हो उसको हम लोग बोल सकते हैं, यदि कोई चीज़ रूखा हो तो। इसका synonyms होता है कट, रफ या रडेन, ठीक है। रफ का ऐसे भी रूखा होता है। इसका antonyms हो जाएगा दोस्तों ग्रेडुअल या एक्सपेक्टेड या कॉटस। चलिए आगे है इसके बाद कि कैजुअल, ठीक है। कैजुअल का मतलब होता है खुशामद करना। इसका synonyms हो जाएगा बिग्यूल या फ्लेटर या ब्लेंड, ब्लेंडिस या कोक्स। इसका antonyms हो जाएगा डिसवेड या डैम या कूल या डिस्करेज। आगे है कैरकस, ठीक है। कैरकस का synonyms हो जाएगा फोम या फ्रेम या रिमेन्स या कॉर्प्स, कॉप्स या बल्क या मास या बॉडी। इसका antonyms हो जाएगा सोल या इंटेलेक्ट या स्पिरिट या माइंड। आगे है कैरनल। कैरनल का synonyms हो जाएगा फ्लेसी, फिजिकल या वल्गर या लस्टफुल या सेंस, सेंसुअल या अर्थली। इसका antonyms हो जाएगा इथेरियल या स्पिरिचुअल, ठीक है। तो कैरनल का हम लोग इसका बोल सकते हैं शारीरिक, ठीक है। क्या बोल सकते हैं? शारीरिक। चलिए आगे है केयरलेस, ठीक है। तो केयरलेस का हम लोग अब synonyms और antonyms देखेंगे। केयरलेस का है, केयरलेस का मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि लापरवाह, तो इसका synonyms हो जाएगा इनअटेंटिव या हिडलेस या नेग्लिजेंट या थॉटलेस या इनकॉजस, ठीक है। चलिए इसके बाद है antonyms इसका केयरफुल या अटेंटिव या एक्टिव या थॉटफुल या विजिलेंट या कॉजट प्रूडेंट, ठीक है। चलिए इसके बाद है आगे वो है कैचिंग, ठीक है। कैचिंग का जो synonyms है वो है पेस्टिलेंटियल या सॉरी दोस्तों आगे है इसका कॉन्टेगियस या वायरुलेंट या कम्युनिकेबल या इन्फेक्टियस। ठीक है, इसका antonyms हो जाएगा हेल्थफुल या नॉन कम्युनिकेबल। आगे है दोस्तों कैजुअल। कैजुअल को बोल सकते हैं कि अनौपचारिक। ठीक है, अनौपचारिक का जो synonyms हो जाएगा कैजुअल का हो जाएगा रैंडम या एक्सीडेंटल या चेंस या हैफजार्ड। ठीक है, चलिए इसके आगे है इसका antonyms वो है प्लेन्ड या डेलिबरेट या प्रेटेंटियस या फॉर्मल। आगे है इसके बाद कॉजन। कॉजन का मतलब होता है चेतावनी देना। ठीक है, इसका synonyms हो जाएगा हीड या केयर या वॉचफुलनेस या प्रूडेंस या हो जाएगा इसका विजिलेंस या वार्न या इसके बाद है वार्निंग या काउंसेल। ठीक है, उसी प्रकार इसका antonyms है दोस्तों वो है हिडल हिडल्सनेस या नेग्लिजेंस। इसके बाद है आगे नेग्लेक्ट या इम्प्रूडेंस और केयरलेसनेस या अबेंडन। ठीक है, चलिए इसको पढ़ लिए। इसके बाद है हम लोग का आगे वाला वर्ड है वो है कंपेंसेशन। कंपेंसेशन का मतलब हो सकता है दोस्तों क्षतिपूर्ति या क्षतिपूरण। ठीक है, कंपेंसेशन इसका synonyms हो जाएगा सेटिस्फेक्शन या रिम्यूनरेशन या रेसिप्रोसिटी या रिटर्न या बेनिफिट या गेन। इसका antonyms हो जाएगा confiscation, loss, damage, fine, present या पेनल्टी या डिप्रिवेशन। इसका आगे है वो है कॉम्पिटेंट। कॉम्पिटेंट का synonyms हो जाएगा प्रोफिशिएंट, कैपेबल, एबल, स्किलफुल या इफिशिएंट या एडिक्वेट या सफिशिएंट या क्लीवर। इसका antonyms हो जाएगा इनएफिशिएंट या इनकैपेबल या इनएडिक्वेट या इनकम्प्लीटेंट या अनस्किलफुल या अनक्वालिफाइड या डल। ठीक है, कॉम्पिटेंट का मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि सक्षम। ठीक है, क्या बोल सकते हैं? सक्षम। और इनकेपेबल माने असक्षम बोल सकते हैं। तो उसी प्रकार आगे वाला वर्ड जो है वो है कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है कि प्रशंसा करना। इसका synonyms हो जाता है फ्लेटर, फ्रेज, कॉन्ग्रेचुलेट या प्लीज या ग्रेटिफाई या फेलिसिएटेड। ठीक है, आगे है antonyms वो है क्रिटिसाइज, ब्लेम या डिनोनाउंस या कॉन्टेमन या अपब्रेड या सेंसियर। ठीक है, आगे है इसके बाद वो है कंप्ली। कंप्ली का मतलब बोल सकते हैं कि पालन करना। ठीक है, इसका synonyms हो जाएगा एग्री या सबमिट या अप्रूव या असेंट या एक्सीड या इल्ड। ठीक है, उसके बाद आगे इसका antonyms बोल सकते हैं वो है refuse, reject, deny, defer, protest, decline, spurn. ठीक है, ये सब बोल सकते हैं। आगे वाला जो वर्ड है वो है चैगरिन। चैगरिन का जो मतलब हो सकता है वो हो सकता है आ, किसी चीज़ को हम लोग क्या करते हैं कि खींचते हैं, ठीक है। तो इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा वैक्सेशन या डिसमे या कंफ्यूजन। इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा रैप्यूचर, रैप्चर या ग्लोरिफिकेशन या डिलाइट, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग देख सकते हैं आगे वो है चेरिश। चेरिश का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा इनकरेज या कंफर्ट या प्रोटेक्ट। इसका मतलब हो सकता है कि ध्यान कर रहे हैं हम लोग, किसी का प्रोटेक्ट कर रहे हैं, यानी कि उसका ध्यान करना। तो इसका antonyms हो जाएगा अबेंडन या डिजर्ट या लीव। आगे है चाइड। चाइड का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा स्कोल्ड, ठीक है, मतलब डांटना, चाइड मतलब डांटना, स्कोल्ड हो जाएगा या रिप्राइम्ड हो जाएगा या क्रिटिसाइज हो जाएगा। इसका antonyms हो जाएगा कमांड हो जाएगा, एक्सटोल हो जाएगा, फ्रेज हो जाएगा। आगे है क्लमसी, ठीक है, क्लमसी का जब synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा पेंडरस या कम्बेरेसम या इनेप्ट, ठीक है। और इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा क्लीवर या एड्रोइड या फेसिल, ठीक है। क्लमसी का मतलब हो सकता है बेढंगा, ठीक है। चलिए आगे है इसके बाद क्लोजल। क्लोजल का जो synonyms हो जाएगा वास्ट हो जाएगा, मैमोथ हो जाएगा या इनरोल माउस हो जाएगा। इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा मिनिएचर हो जाएगा, लिटिल हो जाएगा या वी हो जाएगा। चलिए इसका क्लोजल का मतलब हम लोग बोल सकते हैं क्या, विशाल, ठीक है, वास्ट मतलब विशाल बोल सकते हैं वही, या इनॉर्मस मतलब विशाल बोल सकते हैं। आगे देखिए है कॉम्पैक्ट। कॉम्पैक्ट का मतलब हो सकता है कि जमा करना ना, तो इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा फर्म हो जाएगा या ट्रीटी हो जाएगा या क्लोज फिस्टेड हो जाएगा। आगे antonyms है हो जाएगा लेक्स, लूज या स्प्रोवलिंग, ठीक है। आगे है कॉम्प्रीहेंडेड, ठीक है, कॉम्प्रीहेंड का synonyms हो जाएगा एप्रीहेंड या परसीव या इम्ब्रेस। उसका antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा मिस अन मिसअंडरस्टैंड या मिसकन्वीनियंसिव या मिस एप्रीहेंड, ठीक है। कैम्प्रीहेंड का मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि आ, समाविष्ट करना, किसी चीज़ को एक जगह क्या करना, समाविष्ट करना। चलिए उसके बाद हम लोग आगे का जो वर्ड है वो है कंसाइज। कंसाइज का मतलब हम लोग बोल सकते हैं संक्षिप्त रूप से, ठीक है, यानी कि संक्षिप्त। इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा कंडेंसिड या कंपैक्ट या शॉर्ट, या इसका antonyms जो हो जाएगा हो जाएगा डिफ्यूज या रिपीटेटिव या रिपीटिटिव, ठीक है। चलिए आगे है बढ़ते हैं। आगे है कंडिग्न। कंडिग्न का मतलब हो सकता है मुनासिब तौर से, ठीक है, कुछ मुनासिब तौर से इसका हम बोल सकते हैं हम लोग। मुनासिब तौर से मतलब हो जाएगा रिलाइंग या डिपेंडेंट। इसका antonyms हो जाएगा इनजस्ट या इनएडिक्वेट या इनएप्रोप्रिएट।
आगे है इसके बाद, इसके बाद का जो वर्ड है दोस्तों वो है कंटामिनेट। कंटामिनेट के बोल सकते हैं कि दूषित पदार्थ, ठीक है। इसका synonyms हो जाएगा सल्ली, पॉइजन, डर्टी। आगे है antonyms, antonyms हो जाएगा इसका प्यूरिटी, ठीक है। आगे है कंटेम्पलेट। कंटेम्पलेट का जो synonyms होगा, ठीक है, वो होगा कि रिकोलेक्ट या पॉन्डर या प्लेन या इंटेंड, ठीक है। इसको हम लोग बोल सकते हैं कि कंटेम्पलेट या कि विचार करना, इसको हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। पॉन्डर या प्लेन मतलब विचार करना वगैरह हम लोग इसमें बोल सकते हैं। इसका antonyms जो हो जाएगा हो जाएगा फॉरगेट, गेस या कंजेक्चर, ठीक है। चलिए आगे है इसके बाद कवर्ट। कवर्ट का जो synonyms होता है या कवर्ट का जो मतलब हम लोग बोल सकते हैं वो बोल सकते हैं कि गुप्त बोल सकते हैं, ठीक है। क्या? गुप्त। इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा सेक्रेट, हिडन या डिसगाइज्ड। आगे है antonyms हो जाएगा मैनिफेस्ट, ओपन या विजिबल। उसके बाद है आगे डेली। डेली का मतलब होता है प्रतिदिन, ठीक है। इसका जो synonyms होगा वो हो जाएगा इशूड एवरी डे या हैपनिंग एवरी डे, ठीक है। आ, इसका जो antonyms होगा वो हो जाएगा हैपनिंग एवरी नाइट या नोक्चरल, रोक्चरनल या हो जाएगा नाइटली। चलिए आगे है डैम। डैम का मतलब हो सकते हैं कि बांध बांधना बोल सकते हैं, बांध बांधना, ठीक है। तो इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा सुप्रेस या इम्पेड, ठीक है। इसके आगे था ऑब्स्ट्रक्ट या चेक या स्टॉप या ब्लॉक या बार या हिंडर या चौक। इसका antonyms था रिलीज या फ्री या लूज या अनलीश, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है, आगे एक वर्ड पीछे ही दिया गया था, वो दिया गया था डिसेंट, ठीक है। तो डिसेंट का मतलब बोल सकते हैं कि अच्छा, मतलब हो जाएगा चेस्ट या फिट या बेफिटिंग या एप्रोप्रिएट या मोडेस्ट या डिकोरस या प्रॉपर या सुटेबल या बिकमिंग या रिस्पेक्टेबल या सिमली या फिटिंग। इसका जो एंटोनिम हो जाएगा हो जाएगा वल्गर या इम्पेरर, सॉरी इम्प्रॉपर या ग्रोस या अनसुटेबल या इंडेक्रस या रिप्रेहेंसिबल या लेउड या हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद, इसके बाद है दोस्तों वो हो जाएगा डिसीजन, ठीक है। तो चलिए देखते हैं डिसीजन का। डिसीजन का मतलब होता है निर्णय, ठीक है। क्या होता है? निर्णय। तो देखिए इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा कंक्लूजन या डिटर्मिनेशन या ओपिनियन या कंसीक्वेंस या रिजोल्यूशन या रिजल्ट या इशू। और इसका जो एंटोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा डिले या पोस्ट पोस्टपोनमेंट या इनडेफिनिटनेस या इनडिटर्मिनेशन या इनडेसियसन, ठीक है। चलिए आगे है डिजेक्टेड। डिजेक्टेड का मतलब होता है फीका। इसका synonyms है ब्लू, सैड, डिसहर्टेंड या डिस्करेज्ड या डिप्रेस्ड या डाउनकास्ट। इसका antonyms हो जाएगा चीरफुल या ऑप्टिमिस्टिक या हैप्पी। आगे है डिलीशियस, ठीक है, डिलीशियस का मतलब होता है स्वादिष्ट या आनंदमय, ठीक है। तो देखिए इसका जो synonyms हो जाएगा हो जाएगा टेस्टफुल या पेलेटेबल या डेंटी या स्वीट या सेबोरली या अपेटाइजिंग, ठीक है। आगे है डिजेक्टेड, ठीक है, सॉरी इसका हम लोग जो आगे पीछे था कि डिजेक्टेड यानी कि फीका, उसका antonyms पढ़ना भूल गए। तो देखिए डिलीशियस का जो antonyms होगा वो हो जाएगा डिस्टेस्टफुल या अनपेलेटेबल या रिपल्सिव या बीटर या अनसेवरी या सौर। आगे है डिग्री। डिग्री का synonyms होता है ऑर्डर या ग्रेड या रैंक या क्वालिटी या डिवीजन, स्टेप, ऑनर, क्वालिफिकेशन या डिस्टिंक्शन या मेजर, ठीक है। डिग्री को बोल सकते हैं कि उपाधि बोल सकते हैं इसको, ठीक है। चलिए आगे है डिपेंडेंट। डिपेंडेंट का मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि निर्भर। तो निर्भर का जो synonyms हो जाएगा डिपेंडेंट का वो हो जाएगा कंसिक्वेंट हो जाएगा या कंडीशनल हो जाएगा, पेंडिंग हो जाएगा, रिलाइंग हो जाएगा, रिलियंट हो जाएगा, पेंडेंट हो जाएगा, कंटिंगनेंट हो जाएगा और हैंगिंग हो जाएगा। इसका antonyms हो जाएगा अनडेविएट हो जाएगा, अनकंडीशनल हो जाएगा, इंडिपेंडेंट हो जाएगा, अनफेक्टेड हो जाएगा या ऑटोनोमस हो जाएगा या एब्सोल्यूट हो जाएगा या रेस्ट्रिक्टेड हो जाएगा। आगे है डिपॉजिट, ठीक है। डिपॉजिट का मतलब होता है जमा करना। तो डिपॉजिट को हम लोग बोल सकते हैं synonyms की प्लेस या स्टोर या पुट या बैंक या एडिशन या ड्रेक्स या एंट्री या सेडिमेंट। आगे इसका antonyms है विड्रॉ करना या विड्रॉल करना, ठीक है, माने निकासी करना, निकालना। चलिए इसके बाद है डेनी। डेनी का मतलब होता है नकारना, ठीक है, किसी चीज़ को नकारना। इसका synonyms हो जाएगा डिस्क्लाइम, रिफ्यूज, रिजेक्ट या अपोज। आगे antonyms है एक्नॉलेजेबल या कन्फेस, एडमिट, अटेस्ट या असीड या असेंट, ठीक है। आगे है डिक्लेयर। डिक्लेयर का मतलब बोल सकते हैं स्पष्ट बता देना, ठीक है। synonyms हो जाएगा इसका असर्ट, मैक या ब्रॉडकास्ट या नॉन या स्टेट या अफर्म या टेल या से या प्रोनाउंस, ठीक है। आगे है अनाउंस या प्रोफेस या प्रोक्लेम्ड या एक्सप्रेस। आगे इसका antonyms है सुप्रेस, विथहोल्ड या कौंसिल या डेनी। आगे है इसके बाद डिफिएंट। डिफिएंट का मतलब होता है स्वतंत्र विचार रखने वाला, ठीक है, मतलब अपना विचार खुद को बनाने वाला जो होता है वो क्या कहलाता है, डिफिएंट कहलाता है। तो डिफिएंट का जो antonyms है वो हो जाएगा सबमिसिव या इल्डिंग, ठीक है। इसका synonyms, synonyms या नीचे था कि एंटागोसियस या रेबेलिशियस या ऑब्स्टिनेट, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे है डिप्रेविटी, ठीक है। डिप्रेविटी का मतलब होता है कि भ्रष्टता, ठीक है। चलिए आगे है भ्रष्टता का जो synonyms हो जाएगा, डिप्रेविटी का synonyms हो जाएगा हो जाएगा बैडनेस या वीक विकनेस या करप्शन। इसका antonyms हो जाएगा नोबलनेस या गुडनेस या मोरालिटी। आगे है डिसोलेट। डिसोलेट का जो मतलब हो जाता है वो होता है अकेला या उजड़ा हुआ कोई चीज़, ठीक है, डिसोलेट उसको बोल सकते हैं। इसका synonyms हो जाएगा अलोन या फोरलन या बेयर या डिजर्टेड। antonyms हो जाएगा प्लीजेंट या इंजॉयबल या लवली। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं आगे है डिसेंट। डिसेंट का मतलब होता है कि असहमत होना, ठीक है, तो डिसेंट का synonyms हो जाएगा ऑब्जेक्शन या डिफरेंस या कंप्लियंस। इसका antonyms हो जाएगा असेंट या कंप्लियंस या एग्रीमेंट। आगे है इसके बाद डिसएमुलेशन, ठीक है, मतलब इसका हो जाता है विचारों का छिपाव, ठीक है। देखिए विचारों का छिपाव का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा प्रेटेंस या हैपोक्रेसी, या इसका antonyms हो जाएगा अलाइक या सिमिलर या सेम। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं आगे है डिसोल्यूट। डिसोल्यूट का synonyms हो जाएगा आवारा, ठीक है, आवारा को बोल सकते हैं लूज, बैड या अनचेस्ट, या इसका जो antonyms होता है वो होता है गुड या मोरल। आगे है इसके बाद डिस्टिंक्टिव। डिस्टिंक्टिव का मतलब होता है विशेष। विशेष का synonyms होता है ऑड या एक्सेप्शनल या स्ट्रेंज। इसका antonyms होता है कॉमन या जनरल या नॉर्मल। आगे है इनफ, ठीक है, इनफ का मतलब होता है कि पर्याप्त, ठीक है। देखिए पर्याप्त जो इनफ है इसका जो synonyms होगा वो हो जाएगा प्लेंटी या प्लेंटिशियसनेस या अबेंडेंस या सफिशिएंसी, ठीक है। antonyms, इसका antonyms हो जाएगा डियरथ या डेफिशिएंसी या इनसफिशिएंसी या लैक या स्केरसिटी। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद। इसके बाद है इंटरटेन। इंटरटेन का जो मतलब होता है वो होता है सुविचार करना, ठीक है, सुविचार करना। इसका जो synonyms हो जाएगा हो जाएगा इनलिवेन, चीर, ग्लैडेन, होल्ड, प्लीज या कंटेम्पलेट या इंस्पिरिट या एम्यूज या बिग्यूल या ग्रेटिफाई। इसका antonyms हो सकता है ग्रीफ या डिस्ट्रैक्ट या डिसगिस्ट, डिसगस्ट या बोर या सैडन या डिस्ट्रीज या अनोय। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इंथस इंथियोजिया इंथुजियाज्म, ठीक है, तो इंथुजियाज्म का जो मतलब होगा वो हो जाएगा उत्साह। उत्साह का synonyms जो हो जाएगा हो जाएगा एक्जरनेस या फर्बर या एक्साइटमेंट या इंटेंसिटी या डिवोशन या जिल या हिलेजलिटी या पैशन या ओम्थ, ठीक है। चलिए वार्मथ। आगे है antonyms, वो है डलनेस या मेलेनकोली या कोल्डनेस या काल्मनेस या टिमिडिटी या टायर्डनेस। चलिए आगे है इनेमी। इनेमी का जो मतलब हो जाएगा वो दुश्मन बोल सकते हैं, ठीक है। इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा कंपिटेटर या एडवर्सरी या फोर या ओपोनेंट या कैलमुनेशन या राइवल या एंटागोनिस्ट हो जाएगा। चलिए इसके बाद है इसका जो antonyms है वो हो जाएगा एडवाइजर या फ्रेंड या वेल या वेलवाइजर या पाल या कंपेंसन या प्रोटेक्टर। आगे है एनर्जी। एनर्जी को हम लोग ऊर्जा बोल सकते हैं। इसका जो synonyms होगा वो हो जाएगा स्ट्रेंथ हो जाएगा, बीम हो जाएगा, पावर हो जाएगा, स्टेमिना हो जाएगा, माइट हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा, विगर हो जाएगा, एफिशिएंसी हो जाएगा, पोटेंसी हो जाएगा, कैपेसिटी हो जाएगा। उसी प्रकार इसका जो antonyms है वो है लेजीनेस, वीकनेस या आइडलनेस या फैटिग्यू या इनएक्टिविटी या डलनेस। आगे है इमोशन, ठीक है, इमोशनल, ठीक है, इमोशनल का मतलब होता है भावुक। भावुक का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा आर्डेन या पैशनियोट हो जाएगा, पैशनियोट नेट, और हो जाएगा आगे ओवर रफ्ट या जेल, जेलियस या स्टेयरिंग या इंथुजियाजिस्टिक या इम्पेटियस। आगे है इसका antonyms वो हो जाएगा प्लेसिड, काल्म और ट्रेनक्यूल। आगे है एम्प्लॉयर, ठीक है, एम्प्लॉयर का मतलब होता है मालिक। मालिक का जो synonyms हो जाएगा हो जाएगा ऑनर, बॉस या प्रोपेरिएटर या सप्लीमेंटेड। इसका जो एंटोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा एम्प्लॉयर और वर्कर। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इसके बाद है इसका एलिगेंट। एलिगेंट का मतलब होता है कि सहज या सुंदर भी बोल सकते हैं, टेस्टफुल बोल सकते हैं या कल्टिवेटेड बोल सकते हैं, ग्रेसफुल बोल सकते हैं, चॉइस बोल सकते हैं, पुलिस्ड बोल सकते हैं, सुपीरियर बोल सकते हैं, फाइन बोल सकते हैं, प्लीज बोल सकते हैं या प्लेजेंट बोल सकते हैं, हैंडसम बोल सकते हैं या रिफाइंड बोल सकते हैं। इसका जो एंटोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा रिपल्सिव हो जाएगा, क्रश क्रड हो जाएगा, र्यूड हो जाएगा, रस्टिक हो जाएगा, अनग्रेसफुल हो जाएगा या डिस्प्लीजिंग हो जाएगा। चलिए आगे इसके बाद है एलिमेंट्री। एलिमेंट्री का मतलब है प्रारंभिक। प्रारंभिक का जो synonyms होता है वो होता है प्योर या प्राइमरी या बिगनिंग या फंडामेंटल या अनकॉम्प्लिकेटेड या इजी या अनअफेक्टेड। इसका जो antonyms हो जाएगा हो जाएगा मिक्स्ड हो जाएगा, डिफिकल्ट हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा, कंपोजिट हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, कंफ्यूज हो जाएगा, इंटेंगल्ड हो जाएगा, इन्वॉल्व हो जाएगा, इन्वॉल्व्ड। आगे चलिए इसके बाद जो है वो है आ, वो है इमे इमेंसिपेट। इमेंसिपेट का मतलब बोल सकते हैं बंधन मुक्त करना, ठीक है। तो बंधन मुक्त करना इसको बोल सकते हैं। इसका जो synonyms जो हो जाएगा वो हो जाएगा लिबरेट बोल सकते हैं, फ्री बोल सकते हैं, डिलीवर बोल सकते हैं, डिस्चार्ज हो जाएगा, रिमिट हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। इसका antonyms हो जाएगा होल्ड हो जाएगा, चेक हो जाएगा, सुप्रेस हो जाएगा, कन्फाइन हो जाएगा, स्ट्रिक्ट हो जाएगा, इन इंचैन हो जाएगा या रिस्ट्रेन हो जाएगा इत्यादि ये सब हो जाएगा। चलिए आगे है इसके बाद।
इफरवेक्सेंट, ठीक है, इफरवेक्सेंट का जो मतलब हम लोग बोल सकते हैं वो, वो बोल सकते हैं कि उत्साहपूर्वक, ठीक है। तो इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा फेमिनाइन हो सकता है या ओमेनिस हो सकता है या सॉफ्ट हो सकता है। आगे इसका antonyms है जैसे मैस्कुलिन हो सकता है और नेमली हो सकता है या हीमेन हो सकता है। आगे है इसके बाद इरेटिक। इरेटिक का मतलब हो सकता है अस्थिर। और अस्थिर का जो synonyms हो जाएगा हो जाएगा एबनॉर्मल हो जाएगा, इरेगुलर या और बोल सकते हैं। आगे है एंटोनिम। एंटोनिम हो जाएगा इसमें स्टडी, स्टीडी हो जाएगा या ऑर्डिनरी हो जाएगा या नॉर्मल हो जाएगा। आगे है एग्जैग्रेट। एग्जैग्रेट का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा मैग्नीफाई या इनलार्ज या एक्सपेंड। इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा कंटेमन या डेग्रीगेट या स्कोर्न हो जाएगा, ठीक है। और इसका जो मतलब हो जाएगा कि एग्रीग्रेट, एग्रीट, एग्रीग्रेट का जो मतलब हो सकता है वो हो जाएगा बढ़ा चढ़ाकर कोई चीज़ कह रहे हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे है एक्सीजेंसी, ठीक है। एक्सीजेंसी का मतलब हो सकता है कि संकट काल, जैसे कि क्राइसिस हो जाएगा या अर्जेंसी हो जाएगा, डिस्ट्रेस हो जाएगा। इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा रेगुलरिटी या ऑर्डिनरीज, ठीक है, ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरीनेस या नॉर्मलीनेस, ठीक है। चलिए आगे इसके बाद हो जाएगा एक्सप्लिसिट, ठीक है। एक्सप्लिसिट का जो मतलब होता है वो होता है स्पष्ट, ठीक है। इसका जो साइनोनिम, synonyms होगा दोस्तों वो हो जाएगा डेफिनाइट हो जाएगा, एग्जैक्ट हो जाएगा, सर्टन हो जाएगा। इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा मिक्स्ड हो जाएगा, इनडिफिनिट हो जाएगा या डाउटफुल हो जाएगा। आगे है फिल्थ। तो फिल्थ को हम लोग बोल सकते हैं आ, आलसीपन बोल सकते हैं या सॉरी फिल्थ का जो मतलब हम लोग बोल सकते हैं वो हो जाएगा अश्लीलता टाइप का, ठीक है, अश्लील, ठीक है। तो देखिए जो फिल्थ हो जाएगा वो हो जाएगा अश्लील, और इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा डर्ट हो जाएगा, फॉलनेस हो जाएगा या पोल्यूशन हो जाएगा या नेस्टीनेस हो जाएगा या करप्शन हो जाएगा। इसका जो एंटोनिम होगा वो हो जाएगा प्योरिटी हो जाएगा, इनोसेंस हो जाएगा, भट्टी हो जाएगा, क्लीन, क्लीनलीनेस हो जाएगा या स्टेनलीनेस या नेस हो जाएगा। चलिए आगे है फर्म, ठीक है। तो फर्म का मतलब होता है ड्रीड करना। क्या करना? ड्रीड करना। तो जो ड्रीड होता है, दृढ़ निश्चय होता है या दृढ़ निश्चय करना होता है, इसका synonyms हो जाएगा रिजिड या कॉन्टेंस हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, स्टडी हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, सॉलिड हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। इसका एंटोनिम जो होगा वो हो जाएगा अनसेटल्ड हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा, वीक हो जाएगा, लूज हो जाएगा, अनटीड हो जाएगा, डिफेक्टिव हो जाएगा। चलिए आगे है फर्टाइल, ठीक है। तो फर्टाइल का मतलब हम लोग बोल सकते हैं उपजाऊ, ठीक है। तो उपजाऊ का जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा प्लेंटियस हो जाएगा, प्रोडक्टिव हो जाएगा और बाउंटीफुल हो जाएगा या फ्रूटफुल हो जाएगा या टीमिंग हो जाएगा, प्रोफिलिक हो जाएगा या लग्जरियंट हो जाएगा, या इसके आगे भी है प्लेंटीफुल हो जाएगा, रिच हो जाएगा, फिकंड हो जाएगा, जेनरेटिव हो जाएगा। इसका जो एंटोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा स्टेराइल हो जाएगा, बैरन हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, अनप्रोडक्टिव होगा, यूजलेस हो जाएगा।
आगे है फेमिनाइन। फेमिनाइन का मतलब होता है स्त्रीलिंग। इसका synonyms हो जाएगा ओमेनली हो जाएगा, ओमेनिस्ट हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, फीमेल हो जाएगा, इफेमिनेटेड हो जाएगा, ओमेन लाइक हो जाएगा, टेंडर हो जाएगा, डेलिकेट हो जाएगा। इसका जो एंटोनिम होगा होगा मैनिस हो जाएगा, मैस्कुलिन हो जाएगा, मेल हो जाएगा, ब्रेव हो जाएगा, स्ट्रोंग हो जाएगा, मैनफुल हो जाएगा, मैन लाइक हो जाएगा और विराइल हो जाएगा। चलिए आगे है फर्वीमेंट, ठीक है। देखिए फेमिनाइन का मतलब होता है कि स्त्रीलिंग, ठीक है। आगे है इसके बाद फर्वेंट, ठीक है। तो इसका जो synonyms हो जाएगा, इसका जो मीनिंग हो जाएगा हो जाएगा जोशीला टाइप का आदमी, ठीक है। तो इसका जो मीनिंग हो जाएगा हो जाएगा फायरली हो जाएगा, अर्नेस्ट हो जाएगा, अर्डेंट हो जाएगा, होट हो जाएगा, इंथसियास्टिक हो जाएगा। इसका जो antonyms हो जाएगा हो जाएगा चिली हो जाएगा, कूल हो जाएगा, फ्लेगमेटिक हो जाएगा, इम्पेसिव हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है फैशनेबल। फैशनेबल का synonyms हो जाएगा चिक हो जाएगा, स्मार्ट हो जाएगा, स्टाइलिश हो जाएगा, भोगेस हो जाएगा, मोडिस हो जाएगा, एलिजेंट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है antonyms. antonyms का मतलब है कि अनफैशनेबल हो जाएगा या डॉडी हो जाएगा। चलिए आगे है फॉल्ट। फॉल्ट का मतलब होता है कसूर। कसूर का जो synonyms कर सकते हैं, मिस्टेक कर सकते हैं, डिफीटेड हो जाएगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी और इम्परफेक्शन या शॉर्ट कमिंग हो जाएगा, वीकनेस कर सकते हैं या ड्रॉबैक कर सकते हैं, फ्लॉ फ्लॉ बोलेंगे, ब्लेमिश और मिस्ड डीड हो जाएगा, एरर हो जाएगा। इसका जो एंटोनिम होगा हो जाएगा हेल्प हो जाएगा, गेन होगा, बेनिफिट होगा, फेवर होगा या एडवांटेज होगा या परफेक्शन हो जाएगा या यूटिलिटी हो जाएगा या ब्लेसिंग हो जाएगा इत्यादि। आगे है फेथ। फेथ का मतलब बोल सकते हैं आस्था। आस्था का जो synonym हो जाएगा हो जाएगा <clears throat> reliance हो जाएगा, बिलीफ हो जाएगा, डिपेंडेंस हो जाएगा, ट्रस्ट हो जाएगा, असेंट हो जाएगा, लॉयल्टी हो जाएगा या कॉन्फिडेंस हो जाएगा या अश्योरेंस हो जाएगा। आगे इसका antonyms, antonyms हो जाएगा फेथलेसनेस या डिसबिलीफ हो जाएगा या इनफिडेलिटी हो जाएगा या डाउट हो जाएगा या सस्पेंसनेस हो जाएगा या फॉल्स। फॉल्स का देखिए, फॉल्स का synonyms हो जाएगा, फॉल्स का मतलब होता है गलत, ठीक है। इसका synonyms हो जाएगा फेक हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, इमिटेशन हो जाएगा या कॉटे कॉटेर फिट हो जाएगा या अनट्रू हो जाएगा, बोगस, अनरियल, लाइंग, डिपेटिव, ठीक है। आगे है इनकरेक्ट। इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा प्योर हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, जेन्युइन हो जाएगा, ऑनेस्ट हो जाएगा, लॉयल हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, जस्ट हो जाएगा, एग्जैक्ट हो जाएगा, रियल हो जाएगा। आगे है फैब्रिकेट। फैब्रिकेट का मतलब हम लोग बोल सकते हैं गढ़ना या बनाना, ठीक है, कोई चीज़ को गढ़ना या बनाना। तो इसका synonyms हो जाएगा कॉन्ट्रस्ट हो जाएगा, कॉन्ट्रस्ट हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा, असेंबल हो जाएगा, फ्रेम हो जाएगा, मैन्युफैक्चर हो जाएगा, प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो जाएगा, फॉर्म हो जाएगा, मेक हो जाएगा। इसका antonyms जो होगा डिस्ट्रॉय हो जाएगा, रेज होगा, र्यून होगा, रेक होगा, ब्रेक होगा, डिमोलाइज होगा या डी रेंज होगा। आगे है फैसिलिटी। फैसिलिटी का जो मतलब बोल सकते हैं सुविधा। सुविधा का हम लोग बोल सकते हैं synonyms स्किलफुलनेस हो जाएगा या इजीनेस हो जाएगा या रेडीनेस हो जाएगा या क्लीवरनेस हो जाएगा या डिक्सक्टिरिटी हो जाएगा। आगे antonyms, antonyms हार्डनेस हो जाएगा, डिफिकल्टी हो जाएगा, अनस्किलफुलनेस हो जाएगा या क्लमसीनेस हो जाएगा या ऑकवर्डनेस हो जाएगा। चलिए आगे है फर्वेंट, ठीक है। फर्वेंट का आगे हो, इसका मतलब है कि उत्सुकता भरी कोई चीज़, ठीक है। तो इसका synonyms हो जाएगा फायरली हो जाएगा, अर्नेस्ट हो जाएगा, होट हो जाएगा। इसका antonyms कूल हो जाएगा, चिली हो जाएगा या इम्पेसिव हो जाएगा। चलिए इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो आगे है फ्लक्चुएट। फ्लक्चुएट का मतलब होता है कि रूपांतरित होना, ठीक है। synonyms हो जाएगा डिफ्लेट, वेरी या वांडर। antonyms हो जाएगा स्टिक, स्टॉप, होल्ड फास्ट। चलिए आगे है इसका फोरबोर्ड, ठीक है। फोरबोर्ड का मतलब होता है भविष्य कहना किसी का, ठीक है। इसका जो synonyms हो जाएगा हो जाएगा नॉरिस हो जाएगा या चेरिश हो जाएगा या प्लीज हो जाएगा। आगे antonyms है इसका डिसरिगार्ड हो जाएगा और नेग्लेक्ट हो जाएगा या स्कॉर्न हो जाएगा। आगे है फ्रोन। फ्रोन का जो मतलब होता है दोस्तों वो होता है फोस्टर का मतलब था ऊपर वाला, फ्रोन। फ्रोन का मतलब होता है तेवर और फोस्टर का मतलब था प्रोत्साहन आ, किसी को देना, प्रोत्साहित करना, ठीक है। तो हम लोग फ्रोन के बारे में पढ़ रहे हैं। फ्रोन का मतलब होता है तेवर, ठीक है। इसका synonyms हो जाएगा सल्क हो जाएगा, ग्लोनर हो जाएगा, ग्लेर हो जाएगा। इसका एंटोनिम जो हो जाएगा हो जाएगा बीम, साइन या स्माइल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है फ्रूगल, ठीक है। फ्रूगल का मतलब होता है अल्पव्ययी। इसका synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा अस्टिंगी या टेम्परेट या इन नो इकोनॉमिकल। आगे है antonyms. antonyms हो जाएगा वेस्टफुल हो जाएगा, सेल्फ इंडल्जेंट हो जाएगा या इनटेम्परेट हो जाएगा। आगे है ग्रेटिट्यूड। ग्रेटिट्यूड का मतलब होता है धन्यवाद, थैंकफुलनेस हो जाएगा, एप्रिसिएशन हो जाएगा, ग्रेटफुलनेस हो जाएगा। इसका antonyms हो जाएगा अनग्रेटफुलनेस हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है ग्रीफ। ग्रीफ का मतलब होता है दुख। इसका synonyms हो जाएगा मिजरी हो जाएगा, सैडनेस हो जाएगा, सोरो हो जाएगा, ट्रिबुलेशन हो जाएगा, ट्रायल हो जाएगा, एनग्यूस हो जाएगा, डिस्ट्रेस हो जाएगा, एफ्लिक्शन हो जाएगा, वही हो जाएगा, एनएग्जिस्टी हो जाएगा, कैलमिटी हो जाएगा या मिसफॉर्च्यून हो जाएगा। आगे antonyms इसका स्क्टेसी हो जाएगा, डिलाइट हो जाएगा, हैप्पीनेस हो जाएगा या मेरीमेंट हो जाएगा, प्लीजर हो जाएगा, जॉय हो जाएगा और रैप्चर हो जाएगा। आगे है गुड, ठीक है, लाभ बोल सकते हैं, अच्छा बोल सकते हैं, हितकारी बोल सकते हैं, उपकार बोल सकते हैं। गुड का मतलब इसका synonyms हो जाएगा गेन हो जाएगा, बेनिफिट हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा, सक्सेस हो जाएगा, वेलफेयर हो जाएगा या प्रोस्पेरिटी हो जाएगा। इसका जो एंटोनिम होगा वो होगा हार्म होगा, लॉस होगा, रिस्क होगा, डिसएडवांटेज होगा या डिस्ट्रेस होगा या मिसफॉर्च्यून होगा। आगे है ग्रेसियस, ठीक है। ग्रेसियस का मतलब होता है तेजस्वी। तेजस्वी का जो synonyms हो जाएगा वार्म हार्टेड हो जाएगा या कॉर्टियस हो जाएगा, प्लीजिंग हो जाएगा, फ्रेंडली हो जाएगा, इन गैन इन गैगिंग हो जाएगा, नाइस हो जाएगा, गुड हो जाएगा, पोलाइट हो जाएगा, बेनिफिशिएंट हो जाएगा, टेंडर हो जाएगा, मर्सीफुल हो जाएगा, काइंड हो जाएगा। आगे है antonyms इसका अनसिविल हो जाएगा, अनकाइंड हो जाएगा, अनग्रेसियस हो जाएगा, रफ हो जाएगा, श्योरली हो जाएगा, क्रूअल हो जाएगा, हैटफुल हो जाएगा, क्रसलाइस हो जाएगा, र्यूड हो जाएगा। आगे है गवर्नमेंट, ठीक है, गवर्नमेंट का मतलब होता है सरकार। सरकार का जो synonyms होगा वो हो जाएगा सोवेरेनिटी हो जाएगा और सिस्टम हो जाएगा, सिस्टम हो जाएगा, एडमिनिस्ट्रेशन हो जाएगा, स्टेट हो जाएगा। इसका antonyms हो जाएगा अनेक्सी हो जाएगा, डिसऑर्डर हो जाएगा, रिवोल्ट हो जाएगा। आगे है ग्लोरियस। ग्लोरियस का मतलब होता है कि तेजस्वी, ठीक है। तो देखिए इसका मतलब हो जाएगा कि स्प्लेंडिड हो जाएगा, ब्रिलियंट हो जाएगा, फेमस हो जाएगा, नोट हो जाए, नोटेड हो जाएगा, पोम्पस हो जाएगा या डिस्टिंगेस्ड हो जाएगा या एग्जल्टेड हो जाएगा, नोबल हो जाएगा, हाई हो जाएगा, सुप्रीम हो जाएगा, मार्वेलस हो जाएगा या एलिवेटेड हो जाएगा, रेज्ड हो जाएगा या स्टेटली हो जाएगा। इसका antonyms हो जाएगा स्कैंडेलस हो जाएगा, विक्ड हो जाएगा, रेडी क्लस हो जाएगा, लो हो जाएगा, बेस हो जाएगा, टेरिबल हो जाएगा, ओडियस हो जाएगा और डिस्ग्रेसफुल हो जाएगा या नेफेरियस हो जाएगा। आगे है ग्लूम। ग्लूम का मतलब है धुंधला करना। synonyms हो जाएगा इसका डिप्रेशन, डार्कनेस या मिसफॉर्च्यून या माइजली, मिस्त्री हो जाए, सैडनेस हो जाए। इसका जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा मर्थ हो जाएगा, फन हो जाएगा, ग्लैडनेस हो जाएगा, जॉय हो जाएगा, ब्लिस हो जाएगा और फेस्टिविटी हो जाएगा या रैप्चर हो जाएगा। आगे इसका जो जीनियस, जीनियस का जो synonyms होगा या जीनियस का जो मीनिंग बोल सकते हैं हो सकते हैं प्रतिभा, ठीक है। इसका जो synonyms हो जाएगा हो जाएगा एबिलिटी हो जाएगा, इंटेलेक्ट हो जाएगा, टैलेंट हो जाएगा, क्वालिटी हो जाएगा, स्किल हो जाएगा। इसका जो एंटोनिम हो जाएगा हो जाएगा फोली हो जाएगा, अस्प्यूटिफाइड, अस्प्यूटिफाइडिटी हो जाएगा और साइनलीनेस हो जाएगा या फुलिशनेस हो जाएगा या इनकैपेसिटी हो जाएगा। आगे है जेंटल। जेंटल का मतलब होता है शरीफ या सुशील कुछ बोल सकते हैं। इसका synonyms हो जाएगा टेम हो जाएगा, सेरने हो जाएगा, प्लेसिड हो जाएगा, रिलैक्सेड हो जाएगा, सूथिंग हो जाएगा, डिसाइल हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, एमाइजर एमाइबियल हो जाएगा, माइल्ड हो जाएगा, पीसफुल हो जाएगा, काल्म हो जाएगा, टेंडर हो जाएगा, काइंड हो जाएगा, मीक हो जाएगा। इसका जो antonyms है वो है वोलियंट हो जाएगा, र्यूड हो जाएगा और सवेज हो जाएगा और नेस्टी हो जाएगा, मीन हो जाएगा, कोर्स क्वार्स हो जाएगा, वाइल्ड हो जाएगा, ब्रिटिश हो जाएगा, रफ हो जाएगा और बारबरस हो जाएगा। आगे है जेन्यून। जेन्यून का जो मतलब होता है वो होता है ईमानदार। इसका जो मीनिंग हो जाएगा राइट हो जाएगा, रियल हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ऑनेस्ट हो जाएगा, टेस्टेड हो जाएगा या अनमिक्स्ड हो जाएगा। इसका antonyms हो जाएगा डिसिप्टेड हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, अनरियल हो जाएगा, डिलिशियस हो जाएगा और कंपाउंडेड हो जाएगा। आगे है ग्रेन। ग्रेन का मतलब हम लोग बोल सकते हैं लाभ करना। इसका synonyms दिया है attend, earn, obtain, win, secure, reap. आगे antonyms इसका स्क्वेंडर हो जाएगा, लॉस, लॉस हो जाएगा, एग्जाउल हो जाएगा, स्पेंड हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा और एक्सपेंड हो जाएगा। आगे है ग्रोबी। ग्रोबी का मतलब बोल सकते हैं गंदा, डर्टी बोल सकते हैं इसको, स्लोवेनली हो जाएगा, ग्रीमी हो जाएगा, ठीक है। इसका जो antonyms हो जाएगा हो जाएगा स्पेर्सियस हो जाएगा, टीडी हो जाएगा, वेल हो जाएगा। आगे है ग्रम्पी। ग्रम्पी का मतलब बोल सकते हैं तुनक मिजाज, ठीक है, मतलब खिसियाने वाला आदमी। तो इसका जो synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा श्योरली हो जाएगा, पेटिस हो जाएगा और फ्रैक्टियस हो जाएगा। आगे है इसका ग्यूल। ग्यूल का मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि छल कपट करना किसी के साथ, ठीक है। तो इसका जो synonyms हो जाएगा हो जाएगा विलीनेस हो जाएगा, फ्रॉड हो जाएगा, क्लीवर हो जाएगा। इसका जो antonyms होगा वो होगा सिंसियरिटी हो जाएगा, ऑनेस्टी हो जाएगा और फेयरनेस हो जाएगा। आगे है ग्लीबल, ठीक है, ग्लीबल, ग्लीबल, ठीक है। तो ग्लीबल का मतलब होता है कि भोला भाला कोई चीज़ है तो उसको ग्लीबल बोल सकते हैं, जैसे कि नेब हो जाएगा, ट्रस्टफुल हो जाएगा या डिसीवेबल हो जाएगा। इसका जो एंटोनी antonyms हो जाएगा हो जाएगा सोफिस्टिकेटेड हो जाएगा, स्केप्टियल हो जाएगा। आगे है गस्टो। गस्टो का मतलब होता है कि स्वाद या उत्साह कुछ बोल सकते हैं। इसका जो synonyms हो जाएगा हो जाएगा प्लीजर हो जाएगा, जेस्ट हो जाएगा और डिलाइट हो जाएगा। तो वीडियो काफ़ी लंबा हो गया दोस्तों, तो हम लोग क्या करेंगे कि अब अगले क्रम में दूसरा वीडियो लेकर के आएंगे। उसके बाद हम लोग महत्वपूर्ण डेढ़ सौ लगभग उसमें भी पढ़ लेंगे synonyms antonyms. तो हम लोग धीरे धीरे ऐसे करके क्लियर कर सकते हैं। JSSC के किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए यदि आप कोई भी सब्जेक्ट वीडियो चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।